हेलो फट्टिटू अब भी वादान आपका एक्जिमर के इस पहले पाट के वीडियो अपिसोड में सूसाइट के खबरे आपने भी टी बी पर देखी होंगी और पेपरों में पढ़ी होंगी और ऐसा नहीं है कि सूसाइट सिर्फ आर्थिक कारणों की वज़ा से हो रहे हैं हमारे समाज में अपने छेतर में उत्कृस्ट कार करने वाले लोग भी सूसाइट कर लेते हैं तो कैसे बनाएं अपनी जिन्दगी और खुसहाल यही है आज के इस वीडियो का विशे जिसमें आज आप जानेंगे क्या है सूसाइट के कारण, सूसाइट रोकने के तरीके क्या है, सूसाइट करने वाले की पहचान कैसे करें और मदद किस से लें जैसे प्रस्णों के जबाब जराविस्तार से ये और इसके अलावा और भी बहुत कुछ है आज आपकी जानकारी के लिए इस वीडियो में दुनिया भर में एक साल में तक्रीबन आश लाख लोग आत्महत्या करते हैं और भारत में आत्महत्या करने वाले लोगों की संख्या एक लाख पैतिस जार है जो कुल सूसाइट का लगभग सत्रा परसेंट है WHO के 183 देशों की सूसाइट रैंकिंग में भारत 19 में अस्थान पर है और अपने आसपास के सभी मुलकों से ज़्यादा सूसाइट के मामले प्रतिवर्स भारत में ही होते हैं तो क्या है सूसाइट के कारण आईए अब ये जानते हैं सूसाइट प्रिवेंशन के लिए काम कर रही संस्थाओं के मुताबिक सूसाइट की तमाम वजहें होती हैं मोटे तोर पर इन्हें तीन ग्रूप में माटा जा सकता है पहला सामाजिक, दूसरा आर्थिक और तीसरा मेडिकल सामाजिक कारणों में सबसे ज़्यादा एहम है रिलेशन्शिप जिसमें अफेयर, एक्स्टा मेरिटियल अफेयर, साधी सुधा जिंदिगी से संबंधित वजहें इसके अलावा, परिवार, मित्रों और जान पहचान वालों के साथ आने वाली दिक्कतों के चलते भी लोग सुसाइट का कदम उठाते हैं इसके बाद दूसरा कारण है आर्थिक, आर्थिक कारणों में बिजनेस का डूबना, नौकरी का छूटना, आयका साधन ना होना, करजे आदी जैसे चीजें सुसाइट का कारण बनती हैं और तीसरी और अंतिम वजह है मेडिकल, मेडिकल कारणों में लाईला, सारीरिक, अथवामानसिक बीमारी, गहरा डिप्रेशन वा बुढ़ापा जैसी तमाम वजहें होती हैं तो क्या है सुसाइट प्रिवेंशन रोकने के तरीके, आईए अब इस पर बात करते हैं दरसल सुसाइट करने वाला हर बेक्ती ऐसा कदम उठाने से पहले अपने आसपास के लोगों को कई तरह से प्रतेच और अप्रतेच सिगनल या संकेत देता है थोड़ा सचेत और संबेदन सील रहकर इन संकेतों को पढ़ा जा सकता है और उसकी मनो इस्थिती का अंदाजा भी लगाया जा सकता है इस छेतर में काम कर रही वालेंटियर्स का कहना है कि कोई भी इनसान मरना नहीं चाहता इनसान बेहर मजबूरी में ही अपने जीवन को खत्म करने का फैसला लेता है हर आत्म हत्या करने वाला क्राइफ और लास्ट हेल्फ की तलास में रहता है वह चाहता है कि कोई उसकी आखिरी पुकार सुन ले वक्त रहते किसी ने उसकी पुकार को सुन कर समझ लिया और मदद कर दी तो जिन्दगी बचाई जा सकती है हलाकि इन संकेतों को पकड़ने के साथ साथ आपको उस बेक्त की मनो इस्थिती और गत्मिधियों पर भी गौर करना होगा तो कैसे पहचाने सुसाइट करने वाले को आईए अब इन लच्छणों के बारे में भी बात करते हैं सुसाइट करने के लच्छनों में जिन्दगी के प्रती अनिच्छा जताना, मरने की बात करना, अचानक बिना किसी प्रतच कारण के अपने जिन्दगी के महत्यपूर्ण कामों को निप्टाने लगना, लोगों के बीच अचानक गुडबाय या अलविदा जैसे सब्दों का इस्तेमाल करना या इनके मैसेज भेजना, इन्हें अपना स्टेटस वगेरा बनाना, इसी के साथ ही अपनी चीजों के प्रती बिलक्ति का भाव दिखाना, अचानक कोई ब्यक्ति बिना वज़ा अपनी सबसे प्यारी चीज को किसी को यूही अगर दे दे, मन पसंद कामों, रुचियों और पसंदीदा चीजों के प्रती भी अनिच्छा का भाव दिखाए, उसकी अंदेखी करे या उससे लगाओ कम हो, तो ये सुसाइट के लच्छन हो सकते हैं, इसके अलावा अपनों का साथ अगर उस ब्यक्ति के आसपास रह रहे लोग, मित्र, पर्चित, वरि ऐसे लच्छन दिखें, तो उसे सलाह देने या सुसाइट का ख्याल अपने दिल से निकालने के लिए डांटने या किसी और तरीके से बास समझाने की कोशिस नहीं करना चाहिए, कई बार लोग परिवार या बच्छों का वास्ता देकर ऐसा करने से रोकने की कोशिस करते है लेकिन सुसाइट पर आमादा बैक्ति ऐसी किसी भी चीज को सुनने के मूर में नहीं होता। कई बार वहां ऐसे हालातों में और अपने भीतर सिमटने लगता है और भीतर ही भीतर उसके मन में सुसाइट का ख्याल और गहराने लगता है। से बिकल्प की और कदम बढ़ाता है अपनों के लिए वक्त निकालिए खास कर अगर आपके पास कोई परेशान बैक्ति या द्वन्द से गुजरता बैक्ति हो तो उससे बात कीजिए। बात करते समय ध्यान रखें कि उससे ऐसी कोई बात या सवाल ना करें जिस से वा उत् इंडिया मेंटल हेल्थ की दिसा में काम कर रही संजीवनी जैसी तमाम संस्थाएं भी सुसाइट से जूड़ी काउंसलिंग का काम करती हैं। दिल्ली में सुमैत्री नाम से चल रही संस्था, लोगों को फोन, इमेल वा पसनल विजिट के जर्य ये मदद करती है। इस संस्था के वॉलेंटियर्स उनका दर्थ सुनते हैं और उन्हें मौत की तरफ से जिंदगी की तरफ लोटने के लिए प्रेरित करते हैं। सुसाइट प्रिवेंशन का काम काफी संबेदर से जिम्मेधारी भरा और विश्वास से जुड़ा हुआ है। निकल जाए और वह अपने भीतर हलकापन महसूस कर सके। इसी बातचीत में उन्हें अपनी समस्या का हल खुश सूजने लगता है। इस दोरान ना तो उससे ज़्यादा सवाल पूशा जाता है और ना ही कोई सलाह दी जाती है। किसी को सलाह देने का मतलब है कि हम उसकी बुद्धिमत्ता को कम करके आख रहे हैं। कोई भी कॉलर जब किसी संस्था से संपर करता है तो उसकी हालत धुंद भरे चौराहे जैसी होती है। उसे यह पता होता है कि यहां से आगे कई निकलने के रास्ते हैं लेकिन वह इन रास्तों को देख नहीं पाता। इन संस्थाओं के एक्सपर्ट का काम उसे रास्ता बताना नहीं बलकि धुंद छटने तक उसका हाथ थामना है। सुसाइट से जुड़े मामलों में मदद मांगने वाले लोगों में सुसाइट करने के इच्छुक लोगों के अलावां कई बार परिवार वाले और मित्र भी होते हैं। दरसल सुसाइट करने की और बढ़ रहा बेक्ति अगर कॉल करता है तो इसका मतलब है कि वह जीना चाहता है। पूर्वाग्रा से ना देखकर कॉलर्स के नजरिये से ही देख और समझ रहा है। और सुसाइट प्रिवेंशन में काम कर रही संस्थाओं के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप डिस्किप्शन चेक कर सकते हैं। संस्थाओं की पूरी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी तो आज का यह वीडियो यहीं पर होता है समाप और हमें उम्मीद है कि हमारी बताई गई जानकारी आपको स्वस्थ बनाए रखने में मददगार साबित होगी और वीडियो के दूसरे पार्ट में हम बात करेंगे कि डिप्रेशन को कैसे रखें दूर लाइफस्टाइल को कैसे सुधारें सुसाइट की प्रवित्ति को कैसे पहचानें मन उदास हो तो क्या करें डाइट में किन बातों का रखें खयाल योग से कैसे ले मदद परिवार और दोस्त कैसे करें मदद और आयरवेद में क्या है इसका इलाज और अगर इस विशे से संबंधित आपका कोई प्रस्ण अनुभवया सुझा हो तो कमेंट जरूर कीजिएगा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और किसी से शेयर भी जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए आपका अनंत धन्यवाद नमस्कार